तो दोस्तों यहाँ 793 किलोंडरस की दूरी को तै करते हुए अपनी तमिल नाडु एक्सप्रेस आज की है इतार्ची जंशन और पीछे से छूट रही है अमर गंटे एक्सप्रेस जो की दूप से भोपाल के बीचे चलती है आगर बारी आती हैं नाई दिल्ली से चन नही के बीच किसी भी ट्रेंस से यात्रा करने के सभी यात्रूं के पूरा चेन्ने ही तक है सफर को देखने वाले हैं पार्टमट में गुद्नी घार सफर हम लोगों ने डीटेल में कोवर किया इस बार धारा कुह बेतूल वाली जो घार सेक्शन उसे हम लोग कोवर करने वाले हैं इतर्सी में आपको खाने बिने की सभी चीज़े मिल जाएंगी समोसा एडली मेरा सभी चीज़े सेशन में अब लेबल है सेशन काफी बड़ा है ट्रेन हमारी यहां पर बिल्कुल राइट टाइम में 8.35 आज की है तस मिर्ट का यहां पर स्टॉप है उसके बाद निकल जाएंगे हम लोग आगे के सफर में बता दूँ कि मुझे अभी तक तमिराड एक्ष्परस में काफी मजा आया है जिन नोगों ने पार्ट वन नहीं देखा दिस्क्रिक्शन में लिख दिया हुए वह से जाकर के पार्ट वन को ज़रूर देखा को तभी आप एक फ्लो में रहेंगा और आपको मजाब होदा आने वाला है सामने हमारे केवडिया रेवा महावना एक्ष्परस आज के जिसे केवडिया रेवा स्पेशल के नाम से भी चलाया जा रहा है तर दिहों आजिए और आजिए लाग दिवर्ट गुर्म धिव्यर द्हुझा अलगी और अजिवर्ट खांड़ चालिए कृपया ध्यांगी जिये नई देले से आने वाली चलनाई को जाने वाली शुनिय तो छे तो तो नई देले चलनाई सेशल कुछी समय में प्लैफॉर्म करवां तो से चलने को तैयार है हमास की सफल सुखर एवो मंगलना याकरा की कामना सर्थिक है तो यहां पर देखिए इस टार्सी में कितनी वेराइटी अवलेबल है खाने पीने की इडली डूसा बड़ा प्रेट उपरा सभी चीज़े मिल जाएंगी मतले प्लिक्टर्च होने वाली है नहीं आप और इडार्सी से एक रूट जबलपुर के और भी गया हुआ है जो कि आगे जाकल के प्रियाग राज, रेवा, सतनी, कटनी इन सभी रूट के लिए निकल जाता है और एक रूट है जो कि साओज माउंड है पुरा मतलब चैन्नी बैंगलावा तमिल नाडू अगर इन सभी आपको जाना है तो बहुरू बेस राएगा बाकी सामने खड़ी यह हमारे गुरकपूर के और जाने गुरकपूर से ल्टीटी के और जाने वाली एक्स्प्रेस में आपको मुंबाई रूट पी दिखाता हूं अभी डिपाल्चर की बात हुआ अगर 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 इस प्राइब करें तो बात है तो बात है यह जो रूट है यह निकल जाता है अगर जाकर के खंडवा भुसावा लाइन के और हम लोग बढ़ चुके हैं साउथ बंग लाइन के और अगर तरसी के बाद तमिलाडू एक्सप्रस का कोई स्टॉप नहीं है सीधा नाक्पू रुखती है दोपहर में तो बीच में जो अमला बेतूल स्क्रिप्स होगा वह आप लोगो दिखाता हूं अभी तो स्लोड चलते हैं तो दोस्तों यहां पे धार को रेल्वे स्टेशन आचक हैं आने वाले खुब्सूरत सफ़र की यहां आप देख सकते हैं कि अप और डाउन लाइन दोनों अलग हो गए एक दूसरे से और ऐसा इसलिए है क्योंकि अब टनल्स आने वाली है दोनों के लिए अलग अलग टनल्स है यहां पे जो पहली टनल है वह आ चुकी है और काफी थीरे ट्रेंड पार हो रही है क्योंकि कुछ काम चल स्क कारव ट्रेन ने काफी धीरे पार किया और सब स्थै loaf ग्रिम कर सकते हो वह इतले हैं समझी यहां से छंती क Bethторов acceso च नओधर robi ऐसे करारव में काफी धीरे से निकले पार लोग से एक्सपरेंश करा साथ देखते गेज़ं़ दूसी टरनल विए ऐख कि ए बैस लुह इसक्टें पहली टरनल से नहीं निकली है और यहां दूसी टरनल ला कृत एंट्री करली है यहां लोक टरनल पगेरा पार कर चुके हैं और एक बहुत इंपोर्टेंट और थोड़ा डरावना सा सेक्षन है यह अब यह जो एरिया है यहां पर आपको साइड में गेटर्स तोगेरा देखने को नहीं मिलेंगे सीधा नीचे आपको घाटी देखने को मिलेगी और यह कुछ ऐसा नजार आपको देखने को मिलेगा सामने से एक मालगाड़ी जा रही है अभी टार्शी वाली लाइन के ओर और धीरे धीरे इस खतरनाक और खुबसूरत पुल को एक शांदार अंदाज में हमारी तमिल नाडू एक्सप्रेस पार कर रही है यह एक एक्सपीरिंस जो है काफी दरावना भी है और एक रुमान्चक भी आप इसे कह सकते हैं क्योंकि दूर दूर तक हर्याली है और यह जो मौसम है बहुत ही अच्छा है और ऐसे मैं मैं चाहता था कि आप ज़रूर ही इस चीज़ पर एक्सप्रियंस करें ज़िया अपलोगी ज़िए इनको चुरत नजारू को मैं अपनों से ज्यां दिने ताम कि ल्यां डपनों से और चुरते हैं कि उना हुआँड़ से ताम मैं अच्ता बचली ज़गज ज़ जड़ रख़िए ग्यां और शुरते हैं इच्टाली है और बग्लाफंने से अफ़ग़गगजशब ज़ झाली हैं खाली हैं को ढग़गगगदब रबटें रच्पटब आप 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 अब धरको से मरमा जरी तक ही आपको यह सबी चीजे लगातार देखने को मिलेंगे उसके बाद यह चीजे थोड़ी कम हो जाती है आप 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 आ आप और फज़ जज़ जड़ जज़ झाती है तो दोस्तों अभी तक तो अपना सफर तमिना डोक्स में काफी बढ़िया चल रहा है हमने बेतूल को भी अच्छी खासी रफ्तार में स्किप किया और थोड़ा स्लोग हो गये लेकिन अब बारी है अमला जंक्शन को स्किप करने की चलिए अमला जंक्शन स्किप करते हैं वहा हाँ से भी रेन का हाई स्पेड स्किप होगा चलिए देखते हैं मला स्किप दोस्तों ट्रेन लगा तार 110 किलोमेटर पर देहटे की रफ्तार में चलिए और अमला को हमने काफी अच्छी रफ्तार में स्किप कर लिया है मैं आप लोगों को बता दूँ कि ट्रेन का आज बर्थड़ी है 7 अगस्ट आज है और आज ही के दिन 1976 में हमारी ट्रेन के इनाग अगरेशन हुआ था तो कल आगरा से हम लोगों कुछ केक लिए थे 12 बजे था आप लोगों के साथ सेलिब्रेट किया था और यह पार्ट तू है जैनी का तो अब इसे फिनिश करता हूं अब ट्रेन के कुछ यादों के साथ मैं एक्शली इसको पर कुछ आर्टिकल्स दूगा उन्हीं आप पढ़ियेगा तो इनकी हिस्ट्री के बारे में बहुत अच्छा लगेगा आपको उस समय न्यूस्पेपर में क्या आठिकल आया था उसे मैं पढ़ रहा था तो चलिए सेलिब्रेट करते हुए बर्सदेश को मैं फिनिश करता हूं और आप रहों से सी रहे बार के लेकिन आप लोगों को बता दूँ कि अब नाकपुर आने वाला हों नाकपुर आने के पहले आपको बहुत सारे खेड़ दोनों तरफ देखने को मिलेंगे संतरों के भारत में सबसे आदा जो संतरे हैं औरण्जेज हैं वो नाकपुर कि इसी बेल्ट में किसे दिखते हैं तो दोस्तों वह है नाकपुर की फेमस डायमंड क्रॉसिंग और जहां पर आपको गाय भेंस दिख रही है उसके थोड़ा सा गई वहां पर मैंने कई बार आपको ट्रेन से भी दिखाया है उसे और गुंडिया लाइन से वह गुड्स ट्रेन आ रही है जो सामने आप देख सकते हैं खुबसूरत सा केबल ब्रिज तो दोस्तों यहां अपनी ट्रेन पहुंच चुकी है नाकपुर जंक्शन और काफी बड़ा स्टेशन ने प्लेटफोन नमबर टू पर हमारा राइवल हुआ रूट्स की बात की जाए तो नाकपुर से आपको तरह तरह के रूट्स मिल जाएं मतलब सेंट्रल इंडिया में हैं आपको हर जगा से यहां की गाड़ी मिलेंगी चिन्न नहीं बैंगलोर ट्रेंद्रम हाउडा प्रयाग्रा सभी रूट्स में आप जा सकते हैं साथ-साथ क तो पूरी एहमदाबाद मुंबई के लिए भुसावल के लिए हर रूट्स के लिए गाड़ियां यहां से मिल जाएंगी रूट्स जो है भुसावल मुंबई वाला वह अलग होता है सेवागराम जंक्शन से लेकिन बहुत सारी ट्रेने नॉन स्टॉप होती है तो इसके लि इंडिया बिलास्पूर रायपूर होते हुए ताटनगर हावड़ा वही आगे अन्य रूस में डिवाइट हो जाता है रांची वेरा सभी रूस में आप यहां से जा सकते हैं पीछे भी हमारे कोई इस्ट कोस्ट की गाड़ी आई हुई है तामिल नादू एक्सपर्स हमारी मैंने दिखाया है और हल्दी रांस के स्टोर में काजू कर लिवी बढ़िया मिलती है चले मिलूंगा आप लोगों सब तक उस ले लिया जाए खाने का तो भाई लोग यह है नागपूर की बिर्यानी जिसके मर्पी 70 और हल्दी रामस की हमें 50 में मिली है देखते हैं इसका स सब्सक्राइब कर देख सकते हैं हम लोग और चार लोग के लिए चार चार्जिंग सॉकेट्स और साइड लोग साइड पर में भी सेम चीज़ लगी काफी साफ सुत्री ट्रेन आग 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 तो दो नागपूर से निकलते निकलते और इंवर्फी अपने को मिल गई है लग अबने जो इस्ट कोर्स्ट की गाड़ी आई थी वह लोक माने तिलग भूनेश्च्वर एक्स्प्रेस और यहां बारे शुरू उचकी हमारे नागपूर से निकलते निकलते जो कीवेश बीचे हो काफी कुप्शुरत लगता है कि यहां हमारी टेन को ज्यादा देर नहीं रुखा गया महां तर पांच मैंच में तो निकाल भी दिया गया तो आपको पास सफिचे टाइम होगा पार थोड़ा क्विक्ली रियाक कीजिएगा खाना पीना कलेक करने के लिए पिलाल अपनी ट्रेन अभी अजनी रेल्वेस्टेशन को हाई स्पीड स्क्रिप कर रही है और यहां बारी है टेस्ट करने की भाइस का स्वाथ कैसा है दिखते हैं कि कि साथ में तरी भी दी गई है कि आप तो सलन गोलते होंगे कि पचास रुपे के हिसाब से क्वांटेटिक सही है और क्वालिटी भी सही लगए इसमें आप देख सकते हैं काजू अब ही पड़ा हुआ है मतर काजू और सब कुछ दिये के अपना प्रप्रेट पचास रुपे में वर्त है अब त्रीन का खाना देखते हैं कैसा है जो की कि और दाल देखें कि अब दाल भी बढ़ी है मतलब कोई कमी देखने रहे दाल में पर आप जो तीसरी सब्दी सुरू कि शीच की देखना पड़ेगा यह है मटर अच्छा छोला है देखतें इसका स्वाथ कैसा है एक दम विदर्भार स्टाइल खाना है काला मसाला पड़ा हुआ और त्रेस काफी अच्छा लग रहा है मदलब मेरको दोन ही खाने काफी अच्छे लगे तो अगर आप तो ट्रावल कर रहो तो ट्रेन का भी प्रिफर कर सकते हो स्टेशन का भी रा सकते हो भोग के साब जब तो आपको टाइम लगे जब भूग लगे बिलकुल ट्रिकमेंट देले कि करते हैं भी पुर्च सोल थक्रिप बदद으 कि बास है क्रत्र। लगालवशन कि रहा है कि क्रत्रके म्चरपल म स devoir स्ब़ब्राभ गता है कंब दे, क्रत्र all अवस्ट ए कि हम परी नव झावा। अब बारी है सेवा ग्राम जोच्छन को स्किप करने के और आपको डिपार्चर में 90 दिगरी कर देश्टे को मिलेगा स्ट्रेट रूट चला जाता है मुंबई लाइन के और जाती है जल्काओं से लाइन एहंदबाद पूर्टिय अलगों जाती है स्ट्रेट लाइन जाती है मनमाण नाशिक होते हुए मुंबई जहां से आगे आप दौने भी जा सकते है स्ट्रेट नाशिक सकते है क्या हर जा सकते है आदक्या क्या क्या आप अा?. तो गाइस लंच हो गया है अब बार है तो दोस्तों कुछ ऐसे निखती है अपनी औरेंज बर्फी यहां से आप देख सकते हैं और शायद है कि अब आप वो कलर से इसके दिख पा रहा हूं अब लगारा मुझे संत्रे हैं उनको मतलब सुगर सिरफ में डुबा दिया आप टेस्ट देखते हैं कैसा है अब बढ़े लग रहे हैं मतलब संत्रे के जो क्या बोल सकते आप संत्रे का जो हिस्सा होता है ना उसमें आप खोया मिक्स कर दो वैसा टेस्ट आ रहा है खाईए खाईए अब बर्थरे टमिल नाडू का यह पार्टी हम लोग कर रहे हैं काफी अच्छे चीज मिली रूट में ट्रेंड में काफी बढ़िया चलिए गर्मी होगी लेकिन जैसे सेवा ग्राम पार्ग हम लोग आप लोगों से बलहार शाय स्टेशन पर लोग में झिमोड हो स्क्सिपस्तरा श्राबर के खीली स्टेशन खान कि हम लोग हैं कि अजय हैं कि और्मीय के वा रह रां तो दोस्तों यहां अपनी तमिल नाड़ एक्सप्रस आज कि बलहार्शा रेलवेस्टेशन चार दस पर हम लोग यहां पहुंचे हैं वैसे 425 का यहां पर राइवल था है यहांनी चार 25 का और पांच मेंट का हॉयल था भी यहां काफी देर रुकेगी हमाई ट्रेन तडूबा यहां से काफी करीब है अगर आपको उसे विजिट करना तो आपको बलहार्शा उतरना पड़ेगा यह सेंट्रल रेलवेस का लास्ट बड़ा स्टेशन है साथ में इसे 1929 में उपन किया गया था 1989 में नागपूर तक यहां से लेक्रिफिकेशन का काम पूरा हुआ उसके बा मुस्टली बलहार्शा में होता है में ट्रेंस का यहां अपनी तमिलादु एक्ष्प्रस पहुँच चुगे काफी लेजेंडरी ट्रेन है नाइटीन साथ में इस ट्रेन को चलाए गया था था थी और इसमें एसी टू टायर फर्स्टेस साथ में नौन एसी फर्सक्लास का प बदलते बदलते ऐसी है लेकिन एलेज़ भी है अब कमफडेवल ट्रेन ओचकी है जब यहां से लेगी बाकी की बाते हैं आप लों से तब होगी बलहार्शा एक मात रहसा सेशन है मुझो लगता है जहां पर ऐसे जंगली जनमर बनाए गया है रेलवे स्टेशन में अगर आ नागपूर में टाइम लेवल पाया और जो डेरी थी काफी पीछे थी और एंज बर्फ कम लोगें अब यहां पर यह ट्राइगरते हैं काफी बढ़े है टेस्ट है और मात्र 25 रुपीज का पड़ता है तो आप लोग आर हो भाई तो प्राई करना जरूर बताना बाद में क अलूबा वाई लेफ की कुछ चित्र आपको यहां पर दर्शाय गए हैं काफी कुस्तूरत लग रहे हैं खेर मजाग अलग तरफ हैं और यहां कम लोग आदे गंटे ज्यादा रुकेते बलाश है रियर्मेस्टेशन में और यहां से फाइनरी चल चुके हैं वर्धा नदी क दर्शन होंगे डिपार्चर पर यह है भारक का सबसे शक्तिशाली गूट के वह हैं और यह स्कूर्म डबलो एजी ट्वेल्ट क्रफ़ ज्सफ़ार्चरत शॉके देरे फवेल लत्म जशाम को आमेर को को नहीं है बारत दो स्क्रावी ठत्र घ् झार में गूगल गलगदोंगें त are यहां यहां दो रांगार्चर्चर्ण लूटर्म य Goodbye बढ़्स… बढ़्सुरी पर स्थाओ है रहेगा श्रेवा है के अच्छोंडल उच्छोंडल तो आपसे कुछ से समय में सिर्पूर कागज नंगर रेलवे स्टेशन आने वाला है लेकिन यहां भी आप देख सकते हैं दोनों तरफ बांस के आपको बहुत सारे पेड़ देखने को मिलेंगे मतलब बैंबू ट्री आपको देखने को मिलेंगे और इनहीं की हर्याली है जो हर स्रिपूर काघह नंगर नाम से ही आप समय सकते हैं सिर्पूर कागज नंगर स्टेशन के यहां में क्रेन स्पिरी शिर्पूर कागज नंगर रेलमेस श्क कि अधिया गया है यहां पर तमिल नाडू को नहीं दिये गया है स्टॉप बहुत ही गम स्टॉप है अब किवल वरंगल एकमातर हमारा स्टॉप अचा है फिर विजय वाड़ा उसके बाद सीध हम लोग चिन्ने ही मतलब रुकेंगे जाके यहां देखिए पोर थर्टी शाम मे चली थी और कल सुबह 6.30 तक ये वल तो ही स्टॉप है तो दोस्तों अभी संसेग बहुत ही प्चूरत हो और मैं अपलों को बता दूँप हम लोग बदावरी नदी को पार करने वाले मंचेरीयल जस्ट अभी अम लोग ने पार किया है आप लोग एंजोए ती जेखिए नह को मैं अपना उसे जल हिंगलता हूँ झाले में सकतर हूँ प्रप्रों पोपी झाल हुआ है हुआ है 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 अगा है दोस्तों 740 का टाइम था यहां पर 820 पर हम लोग पहुंच रहे हैं परंगल तेलंगना का second fastest growing city यूलीफोर्म तेलंगना का second fastest growing city और यहां घाने भीने के बढ़ी हो अप्चिन हमेशहां मिलकर रहे हैं अगर तमिल नाटू एक्पेस अप्टों यातरा कर रहे हैं तो त्रेन के जो stoppages है काफी काम है अप इसके बाद सीधा और राच 11-11 बजाएगा तो मै पड़ा भी मेरे को मिला है वो 35 को पड़ा है चलिए उसको टेस्ट करें कि बाड़ी यह चलेगी कर अपनी जर्नी के दौरान आप लोग बरंगल को भी एक स्टॉप ले सकते हैं डिनर बगर अकलिए पहले मैं टेस्ट करूँ उसके बाद इस चीज को अम लोग कंफर्म करेंग कि लगबक हर कोच के पास एक वेंडर भाव और कफी तेजी तेजी सभी आज़ों मुझे लगबक जिनको ज़र्वत रही है डिनर की दिनर उन तक पहुंच गया होगा तो स्वाद देखना है कैसा है स्वाद एर वरंगल से तो हम लोग निकल चूए रात भी होच किया अब नजारे दिखाने तो दिखा लिए अब चले शौर्ब उस ग्षाने का कैसा है तो दोस्तों यह ए ड़ी वड़ा जो अभी हमें वरंगल से 35 में मिला है अब देखते हैं उसका स्वाद कैसा है है दोस्तों यह परियानी विज दम बिरियानी आप बढ़ी तो लग रही हैं सिरिस्लिया राइस में तो मज़ा आगया तेस्ट काफी अच्छा लगा साथ में यहां पे रायता भी दिये गए हैं उसके साथ खाऊंगा बाद में पहले बिरानी सुचा रो टेस्ट की जाब इडली की बारी कि यह लोग को रसम पसंद है टोमाटो वाला वाइसा बिल्कुल सामभरे चरपड़ा से मुझे कफी पसंद तो मुझे अच्छा लगा है बिल्कुल इंदे भाई बरंगान साफ तो टिनर ले सकते हो मैं तो बहुंग नाग्पूर में मत खाऊं चीदा बरंगान में खावाटे खाना सॉफ्ट और टेस्टी दोनों ही चीजे है और वर्थ है अपने प्राइस के साफ़ से चलि मैं से फिनिश करता हूं जल्दी तो दोस्तों यहां पे टोटल 1,751 किलो मेटर की दूरी को लगभग 26 आर्स में तया करते हैं हम लोग 11 बच्चे 10 मिट पर आखके हैं विजयवाड़ा और विजयवाड़ा जंक्शन यहां पे हमारा एक्शली अर्यवल था 11 बीस का और 10 मिट को होल्ट पर यहां में समय से का सब्सक्राइब करें तो दोस्तों यहां हम लोग आज करें विजयवाड़ा जंक्शन जो की बहुत बड़े जंक्शन है 11 प्रेटफॉर्ण को स्टेशन है और यह भारत का फोर्थ विजयवाड़े स्टेशन है हावड़ा नई दिल्ली कानपूर के बाद यह चौथा सा स्ट बहुत जादा है यात्री बहुत जादा है और यहां हमारी ट्रेन आज कि है विजयवाड़ा जंक्शन जो की हावड़ा चन्नई में नई दिल्ली चन्नई में एक बहुत ही इंपोर्टन स्टेशन का काम करता है यहां 26 घंटे में हमारी ट्रेन ने 1751 किलोमेटर के दूरी को अभी भी चन्नई यहां से लगबख 4-33 किलोमेटर की दूरी पर है अब ट्रेन का कोई भी स्टॉप नहीं सीधा सुबह साड़े 6 वजे आप लोगों से चन्नई में मुलाकात होगी क्यूंकि अपनी जो तमिलाडू है नौन स्टाब अब इसके बाद भागने वाली है लेकि एक मेजर स्टेशन बन जाता है साउथ की इस से कनेक्टिविटी के लिए चाहे ट्रेन बैंगलोर चाहे चाहे ट्रेन वेंद्रम से उसको विजयवाड़ा हो करके गुजर नहीं और कोई भी ट्रेन स्टॉप नहीं है साथ ही टेकनिकल हॉल्ट ट्रेंस का और यहां पर उनों पिरूपती सिकंदराबाद एक्स्प्रेस शेकारान ट्रैक ब्लॉक टेसले अपने ट्रम रिप्रू वी थी और अब हम लोग यहां से चलने को तैयार है तो थोड़ा डीले हो गया दस मटका इस्पें के खारण बश्कुल बात लिए हम लावटे को स्टॉप नहीं है बीच में हम लोग नेलो और गोडो रेस जो भी स्टेशन से बीच माने वाले सबी स्क्रिप्ट करने वाले है फानली विजावडा से निकले हैं कभी अगर आप जो पहले यहां इस सूटी क्राबल किया है तो कफी अच्छी चीज़े मिली है इसलिए रिकमेंट में जरूर कर सकता हूं अभी भी कभी साफसुत्रा सेशन नहीं और यहां अपनी टेन अभी क्रिष्णा नदी में एंट्री कर रही विजावडा के बाद लेकिन रात कफी ज बनाया गया है सामने जो पुल देख रहे हैं उसमें दो ट्रैक है हम लोग जिसमें जा रहे हैं सिंगल ट्रैक कर से नय बनाया गया अब है और विजयवडा शहर रात ने भी जगमगार आए अभी हमारी ट्रैन ने क्रिष्णा अधी भी पार करे लिये तो अभी सो जाते है कल सुबह अपलों से मला कादू की चन्री संट्रल में देखते हैं ट्रन राइट टैम पहुंशती है लेट पहुंशती है जासा भी रहता आपको बताता हूं पराल के लिए गुट नाइट द अभी जो अपनी ट्रेन है इसने अनूर क्रीक वार कर लिया है पस्ता पगल में है चिन्दई देखें कब तक वह पॉस्ती है मैं कुछ प्लान कर रहा हूं बैंगो जाने के लिए क्या कुछ करूं कुछ रैंडम प्लान करते हैं आपको पता चले का चिन्दई अराइबल है प्लान कर दो दोस्तों निर्दारिश समय से काफी पहले अपनी तमिल नौड यूए पर साच किये चन्दई सेंट्रल 6.30 के टाइम समलोग 5.50 पहुंच गया है और पीछे खड़ी है अपने मैसू शदाबदी मैंसे भी पकड़ सकता था लेकि मैं सोजा चार-पांच वहंट में चीज़स में खाना पीना मिल नहीं रहा है कोई स्पेशल सरुसेज है नहीं तो हम दूसरी ट्रेन लेंगे हम दवगल डेकर एक्सपेस से आज अपनी बैंक और तक की जरनी को जो बची कुची है वो पूरा करेंगे बाकि आपको कैसा लगा मेरे साथ तमिला डू मेरा काफी अच्छा था आपका कैसा था बता एक जोरूर मिलेंगे से और बहुत सारी जरनी में ट्रेन रिव्यूज में आप लोग मुझे इस्टेग्राम में फॉलो कर सकते हैं इस्टाइड़ी द्रेन गुरू वहां भी इसकी अपडेट से रहा देता रहता हूं अपना ख करते हैं तामिल आड़ो से तो बस पूरां तम लोग मैसुल शड़ाब दी में चाड़ सकते दें चलिए ख्याल लखिएगा तब तक के लिए जय हिन दोस्तों मेरी ट्रेवलिंग अपडेट्स के लिए और मुझसे करीब से जुड़ निकले इंस्टेग्राम में मुझे फॉलो करना बिलकुल न भूलें अगर आप चैनल पे नए है तो सब्सक्राइब करिए ताकि आपको ऐसे ही और बहुत सारे वीडियो मिलते रहें थैंक्स फॉर व